हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. And दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Ask Automotive IPO के बारे में। वैसे तो देखिए आज लिस्टिंग ज़रूर ठीक ठाक हो गई, बट कह सकते हैं उतनी बड़ी तेज़ी हमको देखने को नहीं मिली जितनी प्रोटीन ई गवर्नमेंट में देखने को मिली आफ्टर द लिस्टिंग, राइट। तो इस वीडियो में यही समझने वाले कि क्या ये जो लेवल्स है वहाँ से और तेज़ी भी दिखा सकता है स्टॉक, क्या 350 के भी लेवल्स हमको जल्द नज़र आ सकते हैं काउंटर के अंदर, या फिर यहाँ से कोई फॉल देखने को मिल सकता है, राइट। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा। उससे पहले अभी तक फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Ask Automotive की आज लिस्टिंग होती है। ज़रूर देखिए स्टॉक 10% ऊपर क्लोज होता है after listing at eight percent premium to IPO price. तो तेज़ी हमने देखी, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट बड़ी तेज़ी नहीं देखी, राइट। 10% ऊपर बंद होता है, लेकिन 8% ऑलरेडी दोस्तों वो ओपन ही हुआ था ऊपर। सो Ask Automotive ने एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स इन्वेस्टर से रिसीव किया, इसमें कोई डाउट नहीं है। एंड कंपनी ने जिस तरीके का रिस्पॉन्स रिसीव किया था उसके मुताबिक लिस्टिंग हम कह सकते हैं फीकी हुई है, बिकॉज उतने अच्छी लिस्टिंग नहीं हुई। सो, आज बेसिकली एनएसई पे तीन सौ तीन रुपये तीस पैसे के ऊपर दोस्तों यहाँ पर स्टॉक ओपन हुआ था, क्लोजिंग तीन सौ नौ नब्बे पे आई है। एंड बीएसई पे दोस्तों तीन सौ चार रुपये नब्बे पैसे पे ओपनिंग हुई और तीन सौ दस रुपये बीस पैसे पे स्टॉक क्लोज होता है at against the issue price of rupees two hundred and eighty two. देखिए जो लिस्टिंग हुई वो काफ़ी हम कह सकते हैं ठीक ठाक थी, कुछ खास बहुत बढ़िया भी नहीं एंड कुछ खास हम कह सकते हैं ख़राब भी नहीं, क्योंकि मार्केट में अगर आप देखेंगे जो रिसेंट में आई पी ओज लिस्ट हुए हैं वहाँ पर सब में यही एग्जैक्ट हमने देखा है कि जो लिस्टिंग हो रही है वो बाज़ार के एक्सपेक्टेशन से नीचे हो रही है, ग्रे मार्केट के एक्सपेक्टेशन से नीचे हो रही है। एंड हम कह सकते हैं कि उसके बाद इस स्टॉक में जो मूव है वो हमने बेसिकली देखा है। लेकिन जो लिस्टिंग हुई उसके बाद जो ये इंपॉर्टेंट बात ज़रूर है कि स्टॉक कभी भी अपने उस प्राइस पर नहीं गया या फिर इशू प्राइस पर नहीं गया, उसके बाद से आपको सिर्फ तेज़ी ही देखने को मिली, ये भी अपने आप में सच्चाई थी। क्योंकि देखिए कंप्लीट ओएफएस था तो डेफिनेटली पैसा तो कंपनी के पास कुछ भी जाने नहीं वाला। ये नहीं कि कंपनी इस पैसे से एक्सपांशन करेगी या फिर नहीं, ये तो बेसिकली कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उनके पास आपको स्टेक सेल होता हुआ नजर आया। लेकिन अगर आप कंपनी की रेवेन्यू ग्रोथ देखेंगे, राइट, तो रेवेन्यू ग्रोथ 27% पर रही एफ वाई ट्वेंटी थ्री के अंदर, जो करीबन 2555 करोड़ तक पहुंच गई। और कंपनी का जो पैट था वो करीबन 48.8% आपको जंप करता हुआ नजर आया एंड ऑलमोस्ट 123 करोड़ पे दोस्तों कंपनी ने अपना मुनाफा दर्ज किया, जो ऑलमोस्ट दोस्तों कंपनी का पैट पिछले साल तक कितना 82.65 करोड़ का था। यहाँ पे कंपनी के जो मार्जिन थे वो 4.79% पर आपको आते हुए नजर आए, जो पहले 4.08% थे। तो खास बात क्या है कि देखिए कंपनी का जो सबसे पहली बात फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है वो अपने आप में आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा। कंपनी ने फाइनेंशियली काफ़ी बढ़िया किया है और ये डेफिनेटली शो भी करता है। और ये मैंने आपको शुरुआत में भी कहा था जब मैंने इसके ऊपर एक पूरा डिटेल वीडियो बनाया था कि कंपनी को आप समझिए, कंपनी लॉन्ग टर्म के अंदर बहुत बड़ा नजर आती है, क्योंकि टू व्हीलर स्पेस में ये एक मार्केट लीडर है। ये कंपनी जो ब्रेक्स बनाती है वो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड इसमें कंपनी का सबसे बड़ा मार्केट शेयर आपको ऑलमोस्ट देखने को मिल जाता है।
और यही देखिए कंपनी की सबसे बड़ी खासियत है। याद रखिएगा Ask Automotive is the largest manufacturer of brake shoe and advance braking systems for two wheelers in India with a market share of approximately 50% in the fiscal 2023 in terms of production volume for OEM and the branded independent after market on a combined basis IAM. याद रखिएगा ब्रांडेड इंडिपेंडेंट आफ्टर मार्केट का मतलब खराब होने के बाद वापस से कंपनी वो लगा देती है। अगर आपके कोई मान लीजिए ब्रेक शू या ख़राब हो गया, फिर एडवांस ब्रेकिंग सिस्टम खराब हो गया, तो वो कंपनी आफ्टर मार्केट बेसिकली यहाँ पर आपको लगा कर दे देती है। तो ऐसा नहीं है कि जब गाड़ियाँ बन रही है उसके बाद कंपनी का काम खत्म है, नहीं, अगर आपका ख़राब हो जाता है तो देन कंपनी आपको वो सही करवा कर भी देती है। सही इन द सेंस आप वहाँ पर जाइए एंड डेफिनेटली उसका यूजेज होता है। और याद रखिए जब पचास परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर है तो अपने आप में हम कह सकते हैं कि, अ, हर दो ब्रेकिंग सिस्टम चेंज होने पे एक कम से कम कंपनी का ब्रेकिंग सिस्टम हम कह सकते हैं यूज़ होता है। आज जो हमने दोस्तों इस कंपनी के अंदर वॉल्यूम, अ, देखी है वो वॉल्यूम ओवरऑल, अ, कितनी थी? दो करोड़ सोलह लाख, टू करोड़ सिक्सटीन लाख शेयर आपको आज ट्रेड होते हुए नजर आए। एंड ठीक है, अच्छी खासी आपको आज, अ, वॉल्यूम देखने को मिली, लेकिन हाँ ज़रूर at the end of the day तीन सौ दस रुपये दस पैसे जो इसकी क्लोजिंग प्राइस है वहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं fourteen thousand two hundred and twelve selling orders. तो यहाँ पर बाइंग आपको देखने को नहीं मिल रही है, बेसिकली सेलिंग आपको देखने को मिल रही है। ये डेफिनेटली नोट करने वाली बात है। करीबन चौदह हज़ार दो सौ चौदह ऑर्डर्स आपको नज़र आ जाएंगे जहाँ पर वो सेलिंग साइड पर है। बट स्टिल, अ, स्टॉक ऊपर ही बंद हुआ और जैसे मैंने आपको बताया कि स्टॉक जहाँ पे ओपन हुआ उसके बाद से उस लेवल पे आपको जाता हुआ नज़र नहीं आया, यानी ओपन और जो लो था वो बेसिकली आपको सेम देखने को मिलेगा three zero three point three zero का। और उसके बाद स्टॉक में हमको तेज़ी देखने को मिली, तीन सौ सोलह रुपये सत्तर पैसे का आपको आज दिन के दौरान इसका हाई लगता हुआ नजर आया। एंड ज़रूर उस लेवल पे या फिर तीन सौ दस रुपये के ऊपर स्टॉक बहुत आसानी से टिक नहीं पा रहा था, काफ़ी सेलिंग ऑर्डर्स थे, काफ़ी लोग अपना प्रॉफिट बुक कर रहे थे। बट कोई भी होगा तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही पूछेगा जिनके पास है या फिर जो लेने के लिए इच्छुक है कि करना क्या चाहिए। देखो ये जो सेगमेंट है वो हमेशा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि क्या ग्रोथ पे जाएगा या फिर नहीं जाएगा। ऑब्वियसली ग्रोथ पे जाएगा। दूसरी बात, ऐसा थोड़ी कि गाड़ियाँ बनना बंद हो जाएगी, गाड़ियाँ बनेगी, गाड़ियाँ जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है उनके भी ब्रेकिंग सिस्टम्स फेल होंगे या फिर चेंज होंगे। सो नो डाउट कि इनका बिजनेस तो काफ़ी स्ट्रांग है और इस बिजनेस के अंदर ये कमांडिंग पोजीशन पे रहेंगे। इस तरीके की कंपनी का मैनेजमेंट का अगर आप कमेंट्री सुनते हैं तो आपको ऐसा बिलीफ आ जाएगा, बिकॉज उनका मैनेजमेंट काफ़ी तगड़ा है, मुझे ऐसा लगा। बिकॉज उनका जिस तरीके का, देखिए बोलने का ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं व्यू था, एंड डेफिनेटली जो उनका व्यू जो कितने समय से काम करते आ रहे हैं, एक जब कह रहे थे कि शुरुआत हमने काफ़ी छोटे स्केल पर करी और आज इतना बड़ा पहुंच जाना, तो ये दिखाता है कि हाँ डेफिनेटली अगर देखिए कंपनी का मैनेजमेंट, कंपनी के प्रमोटर्स अगर स्ट्रांग नहीं होंगे तो बिजनेस चल ही नहीं पाता है। लेकिन उन्होंने अपने बिजनेस को खड़ा किया एंड डेफिनेटली इस मुकाम तक पहुंचाया, ये अपने आप में देखिए काफ़ी बड़ी बात होती है। सो, अब क्वेश्चन यही निकल के आता है ना कि इन लेवल से होगा क्या। देखो एक बात सिंपल है कि देखिए नंबर्स पे डिपेंड करता है कि कंपनी के नंबर्स किस तरीके के निकल के आएंगे सेकंड क्वार्टर में।
राइट। ग्रोथ के लिए वो इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात क्या है कि देखो वैल्यूएशन के हिसाब से तो ठीक है, मतलब वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत एक्सपेंसिव नहीं दिखता है, बट जब भी कोई OFS आता है तो एक टिपिकली माइंड में यही रहता है कि कंपनी के कंपनी के प्रमोटर्स हिस्सा बेच रहे हैं, कंपनी के पास तो कोई पैसा जा नहीं रहा है, तो ओवरऑल वैल्यूएशन थोड़े से एक्सपेंसिव ही होंगे। रीज़न सिंपल होता है कि देखिए जब भी कोई OFS आएगा तो मैं तो यही चाहूँगा ना कि सबसे ज़्यादा मैं अपने दाम पे शेयर्स बेचने की कोशिश करूँ, तो ये एक स्वाभाविक सी बात है, सबके जहन में चलता है। बट मेरे हिसाब से ठीक है, बेच दिया कंपनी ने। ये है कि हाँ कंपनी के वैल्यूएशन कब जस्टिफाई करेंगे, जब कंपनी के नंबर्स भी उसी दर पे आ रहे हैं। मतलब अगर कंपनी के नंबर्स दोस्तों ख़राब निकल के आते हैं तो बाज़ार को पनिश करने में समय नहीं लगता है, पर अगर नंबर्स अच्छे निकल कर आ जाएंगे तो यहाँ से और स्टॉक काफ़ी चलता हुआ नजर आएगा। And overall on a view of a long term, मैं बात हमेशा करता हूँ कि शॉर्ट टर्म में पैसा नहीं बनता है, लॉन्ग टर्म में आप विचार रखिए। तो लॉन्ग टर्म में मेरे हिसाब से कंपनी बढ़िया है। हाँ आपको कंपनी के ऊपर नज़र रखनी पड़ेगी बार बार कि किस तरफ जाता हुआ नज़र आ रही है कंपनी, क्या ग्रोथ लगातार देखने को मिल रही है, क्या मार्जिन्स मेंटेन है, क्या कंपनी के रेवेन्यू के अंदर आपको अच्छा खासा अपसाइड देखने को मिल रहा है, और क्या गाइडेंस है, राइट। कंपनी की गाइडेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है समझना कि कंपनी क्या कह रही है आने वाले क्वार्टर्स के लिए, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैटर करेगी। बट लेट्स सी होता क्या है। कल का मुझे लगता है कि स्टॉक में ओवरऑल जो ट्रेंड है वो अभी भी तेज़ी का ही दिखता है। हाँ आज काफ़ी बड़ी तेज़ी थी, उसमें पार्टिसिपेशन उतना नहीं आ पाया, बट I still feel कि देखिए कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज काफ़ी बार देखिए स्टॉक फर्स्ट डे थोड़ा सा आपको कंसोलिडेट करते हुए नजर आता है, लेकिन हो सकता है कि सेकंड डे से काफ़ी बढ़ जाए। तो लेट्स सी. हाँ ये कि बहुत बड़ा मूव आने की एक्सपेक्टेशंस क्या करनी चाहिए, तो मैं कहूँगा कि देखिए वो एक आधे IPO में होता है, हर IPO में अगर आप एक्सपेक्ट करके चलते हैं तो वो अपने आप में बिल्कुल गलत है, बिकॉज वो हर IPO में होता भी नहीं है। बट यहाँ पर जो ज़रूरी चीज़ है, यहाँ पे मैं यही कहूँगा कि देखिए हाँ हो सकता है कि अगर कल तीन सौ पंद्रह रुपये, तीन सौ सोलह रुपये के ऊपर अगर निकल गया तो लेट्स सी होता क्या है, बिकॉज आज तीन सौ सोलह सत्तर रुपये की स्टॉक रुका है, तो अगर कल शुरुआत ही इससे ऊपर होगी तब तो ठीक है, कुछ कहने की बात नहीं है। बट फिर अगर तीन सौ सोलह रुपये या फिर तीन सौ पंद्रह रुपये के आसपास से जाता है तो मुझे देखना है कि ये लेवल को तोड़ पाता है कि नहीं तोड़ पाता है। हाँ ये है कि एक बार ये लेवल टूटता है तो एक बढ़िया तेज़ी आपको एक्सपेक्ट करके चलनी चाहिए, ओवरऑल आनी भी चाहिए। बाकी अगर आप देखेंगे तो बढ़िया कंपनी है। एंड अगेन मैं ये कहता हूँ हमेशा, देखिए फर्स्ट डे कहने को बहुत कुछ नहीं रहता है, इसलिए ज़्यादा बेहतर यही रहेगा कि कंपनी के बारे में थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन आए, देन डेफिनेटली हम पूरा डिटेल वीडियो कंपनी पर लेकर जरूर आएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.